Physical versus digital. आज वो जमाना चला गया पैम्पलेट बांटने का, आज वो जमाना चला गया जो बेसिक तरीके से हम मार्केटिंग और वो चीज करते हैं। आज जमाना हो गया है डिजिटल का, सबके पास मोबाइल है, सब लोग मोबाइल देखते हैं, तो उस मोबाइल के ऊपर हमें अवेलेबल हो जाना है और वो सस्ता है डिजिटल। फिर हमें देखना है टेम्पररी वर्सेस परमानेंट। कुछ चीजें हम टेम्पररी बेस करते हैं और टेम्पररी बेस के अंदर हमारे डिसीजन और बजट भी कैसे होते हैं, टेम्पररी होते हैं। परमानेंट कर दो तो परमानेंट करने का मतलब क्या है, आपकी जो ऑफिस है, एक एग्जांपल से आपको क्लियर करता हूं, आपकी ऑफिस है वो टेम्पररी है या परमानेंट है? कुछ लोगों के लिए अभी भी टेम्पररी है और कुछ लोगों के लिए परमानेंट है। अगर उस कंपनी को आप 100 साल तक चलाने वाले हो तो ऐसी एक ऑफिस बना लो या ऐसी एक ऑफिस खरीद लो जिसके अंदर आपको जो चाहिए ना वो सारी चीजें आप डाल दो। वन टाइम इन्वेस्टमेंट रहेगा, वन टाइम आपको सारी चीजें करनी रहेगी, उसका यूजेस जो है वो लाइफ टाइम आपको मिल सकता है। आपके बिजनेस के अकॉर्डिंग ये चीज आपको बता रहा हूं, जिसको ये लागू होता है उसके लिए। वहां पर टेम्पररी मत करो, परमानेंट करो चीजों को। और लास्ट में यहां पर बताया गया है शॉर्ट टर्म वर्सेस, दो तरीके के डिसीजन आपको लेने होते हैं, शॉर्ट टाइम के लिए और दूसरे लॉन्ग टाइम के लिए। तो आपके डिसीजन आपकी कंपनी के प्लानिंग के अकॉर्डिंग होना चाहिए कि कुछ चीजें हम शॉर्ट टाइम में चलाएंगे और कुछ चीजों को हम लॉन्ग टाइम के लिए चलाएंगे, और दोनों चीजों को साथ में चलाना है। Clear? Hello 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 hello. अब हम बात करेंगे सात ऐसी चीजें जो एक बिजनेसमैन को अपने बिजनेस को डेवलप करने के लिए अपने अंदर डेवलप करने की जरूरत है, जो फाइनेंस को डेवलप करने में उनको हेल्प करे। तो वो सात चीजें क्या है, जिसमें सबसे पहला है pay yourself team on time. अपने आप को टाइम पर देना शुरू करो, आपकी सैलरी फिक्स होनी चाहिए, अपने लोगों को टाइम पर देना फिक्स करो, उनका फिक्स होना चाहिए। कितने लोगों के हाथ में जब बिल आता है तो वो पहले डेट देखता है कि इसकी आखिरी तारीख कौन सी है, फिर वो पे करते हैं। तो ये आदत आज से बदल दो, क्योंकि this next वाला यही आएगा। ऑलवेज क्लियर करो आपके ड्यू बिल सारे टाइम पर, क्योंकि हमें आदत हो गई है बिजली कटने वाली होगी ना तब हम बिल भरते हैं। इसमें से बाहर आ जाओ।
जैसे ही आपके हाथ में बिल आए और अकाउंट में अमाउंट हो, उसी टाइम पर उसको खत्म कर दो। ये वाली आदत बनाओ। क्लियर? क्योंकि जितने ड्यूज आपके बढ़ते जाएंगे वो कल उठ के आपकी लायबिलिटी बढ़ा देंगे। तो उस लायबिलिटी को बढ़ा ना करके छोटे लेवल पर ही उसको खत्म करो। कई लोगों के पास वेंडर और सप्लायर के बिल इकट्ठा होते हैं, जमा होते हैं, और हम सोचते हैं कि ये महीने नहीं अगले महीने, अगले महीने नहीं अगले महीने, अगले महीने नहीं अगले महीने, और साल हो जाता है और एक बड़ा पहाड़ आपके सामने खड़ा हो जाता है कि अब इसको आपको जीतना पड़ेगा। तो बेटर क्या है, उसको महीने महीने में खत्म करो। क्लियर हो रहा है? नहीं तो वही चीजों की लायबिलिटी आपकी बढ़ती जाएगी और वही चीज आपको बिजनेस में परेशानी करेगी, आपका पूरा प्रॉफिट लेकर चली जाएगी। उसको वैसा मत करो, मंथली क्लियर करते जाओ। फिर आपको क्या करना है, तीसरी चीज, री इन्वेस्ट योर प्रॉफिट। जितना भी धंधे में से पैसा आ रहा है उसको फिर से धंधे में लगाओ। और फिर से धंधे में क्यों लगाओ? क्योंकि आपका धंधा जितना रिटर्न आपको दे सकता है उतना रिटर्न मार्केट में और कोई नहीं दे सकता है। आपका बिजनेस आपका सबसे बड़ा एसेट्स है, उसके ऊपर आपको फिर से पैसा लगाना है। फिर आगे आपको आदत ये डालनी है, क्रिएट इमरजेंसी फंड। छह महीना साल भर के लिए इमरजेंसी फंड आपके पास होना चाहिए, कभी भी आपको उसकी जरूरत पड़ सकती है। क्लियर? फिर आपको ये चीज समझनी पड़ेगी, पांचवी चीज, कि आपको कभी भी कोई भी चीजों को करना है तो प्लानिंग के साथ करना है और सस्टेन होने के बाद करना है। कई लोगों का मैंने ये देखा हुआ है बिजनेस के अंदर, अभी तो एक पैर जमा नहीं है, दूसरा हवा में, और उतना उनके अंदर उत्सुकता होती है कि दू-, दोनों हवा में, दोनों हवा में होते। मतलब एक धंधा तो अभी सेट हुआ नहीं, एक दुकान तो अभी चली नहीं, एक दुकान को तो अभी बनाया नहीं है, उसी के पहले दूसरे दो तीन डाल दिए। फिर क्या हुआ, ये भी नहीं संभला, वो भी नहीं संभला, नहीं इधर के नहीं उधर के, किधर के नहीं रहते। तो ये नहीं होना चाहिए। पहले एक बिजनेस को सस्टेन होने दो, फिर डेवलपमेंट करो। क्लियर? फिर आपको ये चीज समझ रहेगी कि कभी भी ऑलवेज कंट्रोल करो आपका ऑपरेशनल कॉस्ट। कई लोग बिजनेस इस तरीके से करते हैं, सेल बढ़ाएंगे तो प्रॉफिट बढ़ेगा, सेल्स बढ़ाएंगे तो प्रॉफिट बढ़ेगा। रिटेल वाले जितने भी हैं ना, उनको मैं बता देना चाहता हूं, सेल बढ़ाने से आपका प्रॉफिट नहीं बढ़ता है, परचेसिंग आपकी कितनी मास्टरी है ना, वो आपका प्रॉफिट बढ़ाता है। खरीदी कितनी डाउन में कर रहे हो, वहां से आपका धंधा बढ़ेगा। तो ये बाकी बिजनेस को भी लागू पड़ता है। अगर आपकी परचेसिंग कॉस्ट अगर आपने कम से कम कर ली तो आप तो उस अमाउंट के अंदर बेचोगे, यहां से भी कमाओगे वहां से भी कमाओगे, दोनों जगह से फायदा होगा। तो वेंडर सप्लायर बढ़ाओ, एक ही जगह एक ही बंदे के साथ पूरी जिंदगी मत रह जाओ।
आज बड़ी बड़ी कंपनियां होती है वो ओपन इनविटेशन देती है और दाव लगाती है, बोलती है इतने अमाउंट में अगर आप बना के दोगे तो आपसे बिजनेस करेंगे, नहीं तो किसी और को, वो रिलेशन पर नहीं रहते। फिर सातवीं चीज आपको करनी है setup a good financial habit. कौन सी कौन सी है? पहला क्या है, दूसरा क्या है, तीसरा क्या है, उसके बाद वाला क्या है, उसके बाद और उसके बाद। क्लियर? इतनी चीजें आपको करनी रहेगी अगर आपको अच्छी तरीके से अपने फाइनेंस को मैनेज करना है तो। सात चीजें यहां पर मैंने आप लोगों के साथ डिस्कशन की जो एक फाइनेंस को बेहतर ढंग से मैनेज कर सकता है। क्लियर है ये सातों के सात चीजें? अब हमें समझना है कि हंड्रेड परसेंट इनकम अगर हमारी होती है और आज की तारीख में यहां अगर आप दस हजार, पचास हजार, लाख रुपए अगर महीने का कमा रहे हैं तो आपको सबसे पहले ये समझना जरूरी है उस पैसे को आपको लगाना कहां पर है। क्लियर? तो यहां पर हम अपनी इनकम का जो है वो छह हिस्सा हम यहां पर डिवाइड करेंगे और छह हिस्सों के अंदर हम अपनी इनकम को लेकर जाएंगे। आपको अपना जो डायरी और पेन दिया है उसमें आप ड्रॉ भी कर सकते हो। पहला जो आपका रहेगा वो रहेगा फिफ्टी परसेंट, उसके बाद दूसरा जो रहेगा वो रहेगा टेन परसेंट, तीसरा भी रहेगा टेन परसेंट, उसके बाद भी जो बाकी की इनकम रहेगी वो रहेगी टेन परसेंट, यहां पर भी टेन परसेंट और यहां पर भी टेन परसेंट। अब आपको देखना है कि आप जो पैसा आज कमाकर मार्केट में से आते हो उस पैसे का आपको यूटिलाइज कैसे करना है अपने खुद के फाइनेंस को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। और अब आगे ये फॉर्मूला जो आपके बीच में मैं पेश कर रहा हूं उसको सीखने के लिए मैंने खुद पांच लाख की फीस दी हुई है किसी कंपनी को, और वहां से मैं खुद सीख कर आया हूं। आज आपने एलडीपी किया है तो ये आपके लिए बोनस है कि आज अगर आप सौ रुपया भी अगर मार्केट में से कमाते हो तो उसका फिफ्टी परसेंट अमाउंट जो है पर्सनल लेवल पर अगर देखने जाए तो ये आपका होना चाहिए जहां से आपके फिक्स कॉस्ट जो है वो आपकी पूरी हो। और फिक्स कॉस्ट का मतलब रहेगा ये अमाउंट जो रहेगा वो आपके खुद के एक्सपेंस के लिए आपको यूज करना है, जिसको हम बोल सकते हैं होम एक्सपेंस। क्लियर है? फिर जो दस प्रतिशत पैसा है इस पैसे का आपको करना है इन्वेस्टमेंट। फिर जो दस प्रतिशत आपके पास पैसा है उसका यूज करना है आपको एजुकेशन के लिए, लर्निंग के लिए। फिर जो दस प्रतिशत पैसा आपके पास जो रहता है उसका आपको यूज करना है एंजॉयमेंट। फिर जो दस प्रतिशत पैसा आपका रहता है इसको आपको करना है, और क्या करना जरूरी है? हाँ वो तो आएगा ही,
R and D.
वो भी आएगा, टेक्नोलॉजी वो भी आएगा। ये आपके खुद का पैसा है जो आप खुद अर्न करते हो और उसको आपको यूटिलाइज करना है। इसको आपको करना रहेगा सेविंग, बचाना भी तो पड़ेगा भविष्य के लिए। और बाद का जो 10% पैसा है इसको करना है आपको चैरिटी, डोनेट। और ये लिखकर मैं आपको दावा दे देता हूं, 5 साल अगर इस तरीके से आपने अपने पैसे की प्रैक्टिस करनी शुरू कर दी तो 5 साल के बाद यहां बैठे सभी लोग फाइनेंशियली फ्रीडम को हासिल कर लेंगे।